समाचार मिथिला पति पा। देखो देवियों, अभी हम छिंदवाड़ा आए ना, तो आपकी नगर की शोभा बहुत सुंदर लगी। हम उसको सबसे सुंदर लगा जगह जगह त्रिशूल और डमरू का दर्शन करके समझ में आ गया कि छिंदवाड़ा वाले भोले बाबा के भक्त हैं। अब लंका में जाओगे तो पता लग जाएगा राक्षसों की नगरी है, अयोध्या में जाओगे तो पता लग जाएगा धर्म धुरंधरों की नगरी है, और मिथिला आओगे तो पता लग जाएगा ज्ञानियों और वैरागियों की। और आपके घर में भी जाओ तो साज सज्जा से पता चल जाता है कि आपकी प्रवृत्ति कैसी है। कई लोग बाथरूम में नंगी स्त्रियों की मूर्तियां रखे रहते हैं, और कईयों के घर में प्रवेश करते दिखाई देता है राम अंकित आयुध, क्या श्री राम जय राम राम राम। अच्छा, सुबह सुबह उठ के क्या करती हो? राम राम। ए अखबार कहाँ है, तो नहीं बोलती। चाय लाओ, ऐसा तो नहीं बोलती। क्या करती हो? राम राम जी, राम राम। कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्ये सरस्वती, कर मूले तु गोविंद। विश्वामित्र महामुनि आए, समाचार मिथिलापति पाए। विश्वामित्र महामुनि
समाचार मिथिलापति पाए।
तेहि अवसर आए दो भाई, गए रहे देखन फुलवाई। तेहि अवसर आए दो भाई, देखन फुलवाई। बोलिए श्री राम जय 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 राम, श्री राम जय राम। द्रौपदी ने बांधा केवल चार कच्चे धागों में, द्रौपदी ने बांधा केवल चार कच्चे धागों में, बदले में भेज दी थी साड़ियां हजारों में, बदले में भेज दी थी साड़ियां
हजारों में।
जिसका सहायक मन मोहन होगा, उसका सफल क्यों ना जीवन हो।
जिसके हृदय में हरि सुमिरन होगा, उसका सफल क्यों ना
जीवन होगा।
जैसे ही देखा जनक जी ने और देखते ही रह गए। ये तो वैरागी है ना, वेदांती हैं, रूप रूप में फंसते नहीं है। लेकिन राम जी को देख के अपनी सुध भूल गए। इन्हीं विलोकत अति अनुरागा, बरबस ब्रह्म सुख ही मन त्यागा। इन्हीं विलोकत अति अनुरागा, बरबस ब्रह्म सुख ही मन। कहो नाथ सुंदर दो बालक, मुनि कुल तिलक के नृप कुल पालक। कहो नाथ सुंदर दो बालक, मुनि कुल तिलक। प्रेम से बोलिए श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम
जय जय राम।
गुरुदेव मेरा मन सहज है, मेरा मन वैरागी है, मेरा मन रूप में नहीं अटकता। गुरुदेव मैं रूप लावण्य से परे रहता हूँ, मैं निर्गुण आकार निराकार ब्रह्म के चिंतन में संलग्न रहता हूँ। सहज ब्राह्मी वृत्ति है गुरुदेव मेरी। सहज विराग रूप मन मोरा, थकित होत जिमि चंद चकोरा। सहज विराग रूप
मन मोरा, थकित होत जिमि चंद्र चकोरा।
विश्वामित्र जी ने कहा कि नृप तुम्हें भी वही रोग लग गया जिसका मैं रोगी हो गया हूं। इनके रूप लावण्य का, इनकी छवि का, इनके शील का परिचय दिया है। ये कौन है, मुनियों के या किसी नृप के? फिर लौकिक परिचय दिया। क्या परिचय दिया? रघुकुल मणि दशरथ के जाए, मम हित लागी नरेश पठाए।
रघुकुल मणि दशरथ के जाए,
मम हित लागी नरेश
पठाए।
श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम।
श्री राम जय राम जय जय
बहुत सुंदर सुंदर भवन में गुरु सहित शिष्यों को ठहराया गया है। और भगवान ने कहा, गुरुदेव मैं लखन को मिथिलापुरी दिखा लाऊं। लखन हृदय लालसा विशेषी, जाई जनकपुर आइए देखी, जनकपुर का दर्शन। राम अनुज मन की गति जानी, भगत बच्छलता हिये हुलसान। परम विनीत सकुच मुस्काई, बोले गुरु अनुशासन पा। अच्छा देखिए जरा, अनुशासन किसे कहते हैं। गुरुदेव मैं लखन को नगर दिखा लाऊं। हमारे बच्चे भी पूछते हैं, फिल्म की टिकट घर आ जाती है, जाते समय कहते हैं हम फिल्म देखने जा रहे हैं, आज्ञा नहीं ली जाती, बताया जाता है कि हमारा निर्णय हो गया, हम जा रहे हैं। और समझदार माता पिता समझ जाते हैं कि चुप ही रहना चाहिए। आज्ञा कैसे ली जाती है इसका भी संस्कार होता है। तैयारी करने के बाद ये सूचना दी जा रही है, ये आज्ञा नहीं है। कैसा अनुशासन। मिथिला नगरी देखने गए हैं और फिर आपको मालूम है कि कैसे पूरी मिथिला आनंद में डूब गई थी राम लखन का दर्शन करके। अद्भुत है। चलो चलते हैं, हम भी मिथिला चलते हैं। नन्हे से भोले बाबा।